Hello my dear students, welcome to my channel alpha knowledge box. इस वीडियो में आज हम NCERT Hindi class 3 के पाठ 2 शेखीबाज मक्खी के प्रश्न उत्तर को करने वाले हैं और ये वीडियो इस पार्ट की पार्ट 2 वीडियो है। अगर आपने पार्ट 1 वीडियो नहीं देखी है तो उसकी लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगी या फिर चैनल के प्लेलिस्ट Class 3 hindi से आप इस वीडियो को देख सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न, कैसी लगी कहानी, यानी ये कहानी आपको कैसी लगी, इससे रिलेटेड है। कक्षा में साथियों के साथ बातचीत करो, तुम्हें कहानी में कौन सबसे अच्छा लगा और क्यों। क्लास में अपने फ्रेंड के साथ बातचीत करिए और ये discuss करिए कि इस कहानी में आपको सबसे अच्छा कौन लगा और वो अच्छा क्यों लगा। कहानी में लोमड़ी ने बड़ी चालाकी से काम किया था। अगर आपको लोमड़ी अच्छी लगी हो तो लोमड़ी के बारे में लिखें या फिर दूसरे जो भी जानवर थे वो अगर आपको अच्छे लगे हों तो उनके बारे में लिखिए। लोमड़ी के बारे में आप लिख सकते हैं, मुझे कहानी में लोमड़ी सबसे अच्छी लगी क्योंकि उसने बड़ी होशियारी से मक्खी को मकड़ी के जाल में फंसाकर उसके व्यर्थ के घमंड को चूर-चूर कर दिया। अगला प्रश्न है, मक्खी मकड़ी के जाल में फंस गई थी, फिर क्या हुआ होगा, कहानी आगे बढ़ाओ। इसके बारे में भी आपको अपने फ्रेंड के साथ discuss करना है और कहानी को आगे बढ़ाना है। जब कोई मक्खी मकड़ी के जाल में फंस जाती है तो उसके साथ क्या-क्या हो सकता है ये सोच करके आपको कहानी को आगे बढ़ाना है। उत्तर में आप लिख सकते हैं, मक्खी ने जाल से निकलने की बहुत कोशिश की, क्योंकि हर मक्खी फंसने के बाद जाल से निकलने की कोशिश करती है, लेकिन वह कामयाब न हो सकी। कामयाब का मतलब है सफल। अंत में उसे अपनी गलती का एहसास हुआ, उसने कितनी बड़ी गलती की थी उसे ये एहसास हुआ होगा। वह इतनी थक गई कि मकड़ी के सामने अपनी हार मान ली। कुछ देर के बाद वह मर गई। आपने देखा होगा कि जब कभी आपके हाथ में मकड़ी का जाल लग जाता है तो उसे छुड़ाना कितना मुश्किल होता है। इसी तरह से मक्खी तो बहुत छोटी होती है, जब जाल में फंस गई होगी तो उसे अपने आप को छुड़ाना बहुत मुश्किल हुआ होगा और वो जाल में उलझती चली गई होगी और अंत में उसकी मृत्यु हो गई होगी। आप इस तरह से आंसर लिख सकते हैं या फिर अपने शब्दों में कोई भी आंसर बना करके लिख सकते हैं। कहानी का नाम। अगला क्वेश्चन कहानी के नाम से संबंधित है। अगर कहानी का नाम मक्खी को ध्यान में ना रखकर लोमड़ी और शेर को ध्यान में रखकर लिखा जाए तो उसकी क्या-क्या नाम हो सकते हैं। पूरी कहानी में मक्खी को ज़्यादा फोकस किया गया है, ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी गई है, महत्व दिया गया है। अगर मक्खी की जगह कहानी में लोमड़ी और शेर को ज़्यादा फोकस किया जाता, ज़्यादा महत्व दिया जाता तो इस कहानी का नाम क्या-क्या हो सकता था ये आपको बताना है।
इस कहानी के कई नाम हो सकते हैं, जैसे चतुर लोमड़ी और मक्खी, दूसरा लोमड़ी ने सिखाया मक्खी को सबक, तीसरा लोमड़ी ने किया मक्खी का घमंड चूर चूर, चौथा शेर और मक्खी और पांचवा शेर और बेवकूफ़ मक्खी। अगला प्रश्न है, अब तुम कहानी के लिए एक नया शीर्षक सोचो। शीर्षक का अर्थ है कहानी का नाम या उसकी टाइटल। यह शीर्षक कहानी के किसी पात्र पर नहीं होना चाहिए। पात्र से मतलब है उस कहानी में किसके बारे में बात की गई है। कहानी की किसी घटना के बारे में शीर्षक हो सकता है। कहानी जिनके बारे में थी या इस कहानी के पात्र थे मक्खी, शेर, हाथी और लोमड़ी। यानी अब जो आपको शीर्षक लिखना है, कहानी का नाम लिखना है, उसमें मक्खी, शेर, लोमड़ी या हाथी का नाम नहीं आना चाहिए। आप उत्तर में लिख सकते हैं घमंडी की हार, दूसरा घमंड मुश्किलें बढ़ाता है और तीसरा घमंड का फल। कहानी में जो भी घटनाएं घटी थी, अगर उससे संबंधित आपके मन में कोई नाम आ रहा हो, कोई शीर्षक आ रहा हो, तो आप उस नाम को भी लिख सकते हैं। शेर की जगह तुम, अगर आप शेर की जगह होते तो इन प्रश्न के उत्तर क्या देते? मक्खी ने जब शेर को जगाया तो वह आग बबूला हो गया। आग बबूला एक मुहावरा है जिसका अर्थ है बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाना। तुम्हें जब कोई गहरी नींद से जगाता है तो तुम क्या करते हो? मक्खी जब शेर को बार बार जगा रही थी तो उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा हो रहा था। इसी तरह से जब आप सोते हो गहरी नींद में और आपको कोई उठा दे तो आपको कैसा लगता है? क्या क्या आपको गुस्सा आता है या आप क्या करते हो इसके बारे में लिखना है। आप उत्तर में लिख सकती हो, जब मुझे कोई गहरी नींद से जगाता है तो मुझे भी बहुत गुस्सा आता है, लेकिन मैं कुछ करता नहीं हूँ। इसके अतिरिक्त अगर आपके मन में कोई दूसरा उत्तर आ रहा है तो उसे भी आप लिख सकते हैं। अगला प्रश्न है, मक्खी उड़ाते उड़ाते शेर ऊब गया था, परेशान हो गया था, बोर हो गया था। तुम क्या करते करते ऊब जाते हो उसके बारे में आपको लिखना है। आप उत्तर में लिख सकते हैं, मैं कभी-कभी एक ही तरह के खेल खेलते खेलते ऊब जाता हूँ। अगला क्वेश्चन है, मान लो तुम शेर हो, मक्खी ने तुम्हारे साथ जो कुछ भी किया वह लोमड़ी को बताओ। थोड़ी देर के लिए ऐसा मान लीजिए कि आप शेर हैं और आपको मक्खी ने परेशान किया है, ये सारी बातें आपको लोमड़ी को बतानी है। यहाँ पर आप वो सारी बातें लिखेंगे जो कुछ भी मक्खी ने शेर के साथ किया था। आप लिखेंगे, लोमड़ी बहन, एक छोटी सी मक्खी से हार कर मैं बहुत दुखी हूँ। मुझ जैसे जंगल के राजा के साथ उसने इतना बड़ा दुस्साहस किया। देखने में इतनी छोटी है किंतु मुझसे लड़ने को तैयार हो गई। मेरे गुस्से का उस पर कोई असर नहीं पड़ा। वह कभी मेरे कान पर तो कभी मेरी नाक पर बैठ जाती। जब मैं उसे पंजे से मारता हूँ तो वह उड़ जाती। मैंने उसे पीछा छुड़ाने के लिए उससे हार मान ली। भगवान ने चाहा तो उसका घमंड अवश्य चूर चूर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, शेर तो भोजन करके आराम कर रहा था, तुम खाना खाकर क्या करते हो? कहानी में शेर भोजन करने के बाद, खाना खाने के बाद आराम कर रहा था। आप खाना खाने के बाद क्या करते हैं ये आपको लिखना है। और यहाँ पर दो पॉइंट दिए हैं, पहला है अक्सर और दूसरा कभी-कभी। इन दोनों शब्दों का यूज़ करके आपको सेंटेंस बनाना है। अक्सर शब्द के लिए आप वाक्य बना सकते हैं, मैं अक्सर लेट जाता हूँ। और दूसरा कभी-कभी के लिए आप वाक्य बना सकते हैं, कभी-कभी मैं टीवी देखता हूँ। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। शेर ने भोजन में क्या खाया होगा? तुम क्या-क्या खाते हो? शेर एक मांसाहारी जानवर है, इसलिए वो जंगली जानवर को खाएगा। और आप घर में रहते हैं, इसलिए आप घर में जो भी भोजन है उसे खाएंगे। शेर के लिए आप लिख सकते हैं, शेर एक मांसाहारी जानवर है, इसलिए उसने जंगली जानवर को खाया होगा। और अपने वाले कॉलम में आप लिख सकते हैं, मैं दाल, चावल, रोटी, सब्ज़ी, फल आदि सभी कुछ खाता हूँ या खाती हूँ। अगर आप लड़की हैं तो खाती हूँ लिखिएगा और अगर आप लड़के हैं तो खाता हूँ लिखिएगा। किसने क्या कहा? यहाँ पर कुछ तस्वीरें हैं, पिक्चर्स हैं, जिसमें कहानी के कुछ पात्र दिखाए गए हैं। इसमें आपको पिक्चर को देख करके ये बताना है कि कौन किससे क्या कह रहा है। नीचे कहानी से जुड़ी तस्वीरें दी गई हैं, उनमें कुछ ना कुछ बोला जा रहा है। सोचो और लिखो कौन क्या बोल रहा है। इस तस्वीर को, पिक्चर को देखिए, यहाँ पर ये एरो मक्खी की तरफ है, यानी मक्खी शेर से कुछ कह रही है। आप यहाँ पर लिख सकते हैं, मक्खी शेर से कह रही है, जंगल के राजा के मुंह से ऐसी बातें शोभा नहीं देती। इस पिक्चर में ये एरो शेर की तरफ है, यानी शेर मक्खी से कुछ कह रहा है। शेर मक्खी से कह रहा है, मक्खी बहन अब तुम मुझे छोड़ो, मैं हारा तुम जीती। इस पिक्चर में देखिए, ये एरो मक्खी की तरफ है, यानी मक्खी हाथी से कह रही है, अरे हाथी मुझे प्रणाम कर, मैंने जंगल के राजा को हराया है। इस वाली पिक्चर में मक्खी की तरफ एरो है, यानी मक्खी लोमड़ी से कह रही है, लोमड़ी रानी लगता है तुम मुझसे डर गई। इस वाली पिक्चर में ये एरो लोमड़ी की तरफ है, यानी लोमड़ी मक्खी से कह रही है, मक्खी रानी उधर मकड़ी आपको गाली दे रही है, ज़रा उसकी खबर लो ना। अगला प्रश्न है, कौन क्या, यानी कहानी में जो भी पात्र हैं वो कौन है और किस तरह के हैं, कहानी के हिसाब से बताओ। घमंडी कौन था? घमंडी थी मकड़ी। चतुर कौन था? चतुर थी लोमड़ी। समझदार कौन था? हाथी। डरपोक कौन था? शेर। और सबसे चतुर कौन था? लोमड़ी। और आलसी था हाथी। भाषा की बात, इन वाक्यों को अपने ढंग से लिखकर बताओ। पहला वाक्य है, शेर आग बबूला हो गया। इसे आपको अपने ढंग से अपने शब्दों में लिखना है। आप लिख सकते हैं, शेर क्रोधित हो गया, क्योंकि आग बबूला का मतलब होता है बहुत ज़्यादा क्रोधित होना, गुस्सा होना। अगला वाक्य है, उसकी ज़रा खबर लो ना। यहाँ पर ज़रा का अर्थ है थोड़ा सा और ख़बर का अर्थ है हालचाल पूछना।
या समाचार, यहाँ पर आप लिख सकते हैं ज़रा उसके पास जाओ या उसका हाल चाल पूछो। यहाँ पर ये वाक्य निगेटिव वे में है क्योंकि लोमड़ी ने मक्खी को बताया था कि मकड़ी तुम्हें गाली दे रही है। अगला वाक्य है, उस मकड़ी को तो मैं चुटकी बजाते ही ख़त्म कर देती हूँ। ये मक्खी ने लोमड़ी से कहा था। मकड़ी के लिए आप इसे इस तरह से लिख सकते हैं, उस मकड़ी को तो मैं क्षण भर में जान से मार डालूंगी। अंतिम वाक्य है, जंगल के राजा के मुँह से ऐसी भाषा कहीं शोभा देती है। शोभा का मतलब है सुंदर या अच्छा, इसलिए आप यहाँ पे लिख सकते हैं जंगल के राजा के मुँह से ऐसी भाषा अच्छी नहीं लगती, या फिर आप लिख सकते हैं जंगल का राजा ऐसी बात नहीं करता। उड़ते मंडराते, इनके पास तुमने अक्सर किन किन को उड़ते मंडराते देखा है? किसके पास देखा है? जलते बल्ब के आसपास, खेतों में, इकट्ठे पानी के ऊपर, फूलों पर, कचरे के ढेर पर, हलवाई की मिठाइयों पर। यहाँ पर आपको कीड़ों के या जानवरों के नाम लिखना है। पहला है जलते बल्ब के आसपास कौन से जानवर उड़ते या मंडराते हैं? तो पहला आप लिख सकते हैं कीड़े। अक्सर जब बल्ब जलता है तो वहाँ पर कीड़े मंडराते हुए दिखाई देते हैं, उड़ते हुए दिखाई देते हैं, या फिर छिपकली आपको दिखाई देती है। दूसरा खेतों में, खेतों में आपको क्या दिखाई देता है? कीड़े दिखाई देते हैं, टिड्डे दिखाई देते हैं, तितली या फिर आप भंवरा भी यहाँ पर लिख सकते हैं। अगला है इकट्ठे पानी के चारों तरफ, जब पानी इकट्ठा होता है तो उसमें आपको मच्छर दिखाई देते हैं और मक्खी। अगला है फूलों पर कौन मंडराता या उड़ता हुआ दिखाई देता है? यहाँ पर आप तितली लिख सकते हैं, मधुमक्खी लिख सकते हैं, भंवरे लिख सकते हैं, कीड़े लिख सकते हैं। अगला है कचरे के ढेर पर, कचरे के ढेर पर मच्छर और मक्खी मंडराते या उड़ते हुए दिखाई देते हैं। और आखिरी है, लास्ट है हलवाई की मिठाई पर। हलवाई की मिठाई पर आपने अक्सर देखा होगा कि मक्खियाँ उड़ती हुई मंडराती हुई दिखाई देती हैं। ये पाठ का अंतिम प्रश्न था। This is the end of video. Thanks for watching. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।